सतीश मानच शिंदे ने आर्यन को बैल दिलवाने के लिए अब एक नया पहत्रा खेला है कौट के अंदर आर्यन की जो बैल आप्लिकेशन दी गई है उसमें एक नया पॉइंट ऐड किया गया है और इसी पर अब bail के लिए apply किया जाएगा कि जो WhatsApp chat NCB main सबूत लेकर चल रही है वो WhatsApp chat इस incident से related ही नहीं वो तो पुराना WhatsApp chat है उससे अब NCB को क्या लेना देना यह WhatsApp chat तब की है जब मैं इंडिया में था भी नहीं मैं यूएस में था और वहाँ पर इस तरह के drugs जो है वो legal है ऐसे में ये chat इस cruise ship वाली investigation का हिस्सा कैसे बन सकती है यही बात आरियन की इस नई bail application में लिखी गई है आपको बता दे कि सतीश मानशिंदे ने 2-3 बार आरियन के लिए bail application फाइल की है और हर बात एक नया narrative दिया है लेकिन जब bail reject हो गई तो सतीश मानशिंदे को एक बार फिर से नया point add करना पड़ा कि पिछली bail क्यों reject हुई थी तो WhatsApp chat का NCB ने हवाला दिया था और उसी कारण bail reject हुई थी इसी point को ध्यान में रखते हुए अभी Bombay High Court में जो fresh bail application आरियन की दायर की गई है उसके अंदर पुरानी दलीले तो रखी ही गई है इसके अलावा ये नई दलील add की गई है जिसमें आहा है कि पुरानी WhatsApp chat को NCB की टीम गलत तरीके से पेश कर रही है ये WhatsApp chat इस cruise ship वाली investigation से कोई तालुक ही नहीं रखती है उसके बावजूद उसके कारण मुझे fix किया जा रहा है मुझे फसाया जा रहा है ये नई बात आरियन की bail application में लिखी गई है सतीश मानशिंदे पर इस वक्त गजब का pressure है जितने दिन सतीश मानशिंदे ने आरियन की bail application के लिए फाइल किया और सुनवाई हुई सेम डे कौट से सतीश मानशिंदे को डायरेक्ट मननत ले जाया गया है वो सीधे घर नहीं गए ऐसे में समझ सकते हैं कि bail दिलवाने के लिए उनके उपर कितना pressure है सतीश मानशिंदे के साथ अमिद देसाई भी legal team का हिस्सा बने और हाल ही में हाइकार्ट में जो bail application register की गई तो सतीश मानशिंदे ने एक special request रखी कि क्या कोई वकील video conferencing के थूँ इस hearing में शामिल हो सकता है जिसका मतलब यह है कि शारुक खान ने अपनी legal team को और extend किया है और बाहर के वकील भी hire किये है शायद से दिल्ली का कोई वकील है senior वकील उसको add किया गया है और उसी के लिए Bombay High Court में यह permission मांगी जा रही थी लेकिन High Court में इस permission को देने से मना कर दिया है 26 सारी को आरियन की bail पर सुनवाई है देखना यह है कि क्या यह WhatsApp वाला नया angle जो है आरियन को bail दिल्वा पाता है क्या सतीश मानशिंदे का यह पैंतरा आरियन के favor में काम करेगा